Namaskar dosto, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses पे। तो दोस्तों आज हम जिस भर्ती के बारे में बात करने वाले हैं वो है दोस्तों Indian army open rally bharti. तो दोस्तों इंडियन आर्मी में open rally bharti निकली है। यहाँ पर दोस्तों सोल्जर जीडी, सोल्जर क्लर्क्स और ट्रेड्समैन के पदों पर भर्ती होने वाली है। इस भर्ती के लिए अप्लाई करने के लिए आपकी जो योग्यता होनी चाहिए वो सोल्जर जीडी के लिए टेंथ और क्लर्क के लिए ट्वेल्थ पास होना अनिवार्य होगा। तो दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कि इस भर्ती के लिए आपको आवेदन कब करना है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि आजकल इंडियन आर्मी में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होने के बाद ही भर्ती प्रक्रिया शुरू होती है। तो दोस्तों यहाँ पर जो एज लिमिट होगी इस भर्ती के लिए वो आपकी 18 साल से 23 साल होगी और यहाँ पर पोस्ट वाइज एज लिमिट होती है, तो कौन से पोस्ट के लिए कितनी एज लिमिट आपकी होगी वो मैं आपके लिए आगे की वीडियो में बताऊंगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो इंडियन आर्मी की तरफ से अपलोड की गई है उसके उसका मैंने स्क्रीनशॉट यहाँ पर कुछ लगाया हुआ है। तो आप देख सकते हैं जनरल ड्यूटी और soldier clerk, store keeper, technical और इंडियन गोरखा ऑल कैटेगरीज यहाँ पर ये अप्लाई करेंगे और इस पोस्ट की भर्ती है। तो दोस्तों यहाँ पर ये काफ़ी इनकी एज लिमिट, उसके बाद में यहाँ पर हाइट, वेट, चेस्ट और एजुकेशन क्यूआर भी दिया गया है। तो आगे की वीडियो में हम डिटेल में जानेंगे इन्हीं सब के बारे में। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे हम आ चुके हैं इस समय इंडियन आर्मी की ऑफिशियल वेबसाइट पे। ये वेबसाइट पे अगर आप भी विजिट करना चाहते हैं तो आप W W W dot join Indian army dot N I C dot in पर लॉगिन कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं latest latest rally J C O oblique O R. तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम नीचे स्क्रॉल करके जाएंगे तो आप देखेंगे R O headquarter Ambala rally notification. तो इसको हमने पहले से ही क्लिक करके रखा हुआ है, यहाँ पर है दोस्तों ये। तो ये आप पढ़ सकते हैं, recruiting office headquarters Ambala, army recruitment rally at Tejli sports complex Yamunanagar from 12 मई 2020 से 22 मई 2020। तो दोस्तों ये जो भर्ती होने वाली है वो 12 मई 2020 से 22 मई 2020 के बीच में होगी। तो इसी के बारे में हम आपके लिए कुछ डिटेल में बताएंगे। तो दोस्तों army recruitment rally will be held for eligible candidates of districts Ambala, कैथल, करनाल, कुरुक्षेत्र, यमुनानगर, पंचकुला एंड चंडीगढ़। तो दोस्तों ये जो मैंने डिस्ट्रिक्ट्स बताए आपके लिए, इनके जो कैंडिडेट्स होंगे, जो उम्मीदवार होंगे, वो इस भर्ती के लिए 12 मई 2020 से 22 मई 2020 के बीच में तेजली स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स यमुनानगर में जाकर भर्ती में शामिल हो सकते हैं। तो दोस्तों उससे पहले आपको करना क्या होगा कि आपके लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य कर दिया गया है अभी इंडियन आर्मी की तरफ से। तो जो आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना है वो 13 मार्च 2020 से 26 अप्रैल 2020 के बीच में करना अनिवार्य होगा। तो आज है दोस्तों 11 मार्च, तो दो दिन बाद यहाँ के जो इस भर्ती के रजिस्ट्रेशन है वो अप्लाई ऑनलाइन अप्लाई होने लगेंगे। तो अगर आपको रजिस्ट्रेशन करना है तो आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो 13 मार्च 2020 से 26 अप्रैल 2020 के बीच में जो है ये रजिस्ट्रेशन की जाएंगे। उसके बाद में आपके दोस्तों जो एडमिट कार्ड होंगे वो आपको ईमेल के ईमेल के द्वारा आपके ईमेल एड्रेस पे भेज दिए जाएंगे। वही ईमेल एड्रेस आप दीजिएगा जो आप का चलता हो और आपका उसको पासवर्ड वगैरह पता हो, क्योंकि आपके जो ऑनलाइन अप्लाई करते समय जो ईमेल मांगेगा आपको उसी पे आपका एडमिट कार्ड भी सेंड किए जाएंगे। तो दोस्तों एडमिट कार्ड आपको मिल जाएंगे 27 अप्रैल 2020 से 11 मई 2020 तक। तो दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पर भर्ती किस किस की होगी। तो सोल्जर जनरल ड्यूटी सबसे पहले है। यहाँ पर दोस्तों जो आपकी एज लिमिट होगी वो 17.5 से 21 साल तक होगी, मतलब साढ़े सत्रह साल से 21 साल तक अगर आपकी एज है तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। हाइट होगी दोस्तों आपकी 170 सेंटीमीटर, वेट होना चाहिए 50 केजी और आपका चेस्ट होना चाहिए 77 centimetre with 5 centimetre expansion. तो दोस्तों यहाँ पर आपके लिए अप्लाई करने के लिए जो एजुकेशन क्यूआर होगा आपका वो केवल आपको टेंथ पास होना अनिवार्य होगा 45% मार्क्स के साथ में, और किसी भी सब्जेक्ट में आपके 33% मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए। यही इसका सिंपल सा एक एजुकेशन क्यूआर है। टेंथ पास होना अनिवार्य होगा। टेंथ में आपके ओवरऑल 45% मार्क्स होना चाहिए और ईच सब्जेक्ट में आपके 33% मार्क्स होना अनिवार्य है। तो आप जनरल ड्यूटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है दोस्तों soldier clerk oblique store keeper technical. इसकी जो एज लिमिट होगी वो साढ़े सत्रह से तेईस साल होगी। तो आपके लिए एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में आपकी जो है वो डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। हाइट दोस्तों यहाँ पर बहुत ही अच्छी ली गई है। हाइट यहाँ पर ओनली 162 सेंटीमीटर है। वेट यहाँ पर आपका 50 सेंटीमीटर होगा और चेस्ट आपका same 77 centimetre with 5 centimetre expansion. तो दोस्तों soldier clerk store keeper technical के लिए आपको अप्लाई करना है तो आपके लिए टेन प्लस टू यानी कि इंटरमीडिएट पास होना ज़रूरी है और आपके लिए सिक्सटी परसेंट मार्क्स भी होना अनिवार्य होगा। यहाँ पर दोस्तों आपको आर्ट्स, कॉमर्स एंड साइंस किसी भी सब्जेक्ट से आपने इंटर किया है तो आप सिक्सटी परसेंट मार्क्स अगर आपके पास में हैं और ईच सब्जेक्ट में फिफ्टी परसेंट मार्क्स हैं तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
तो यहाँ पर भी दोस्तों सिंपल सा है, आपको केवल ट्वेल्थ पास होना अनिवार्य होगा, सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना चाहिए ट्वेल्थ में और सभी सब्जेक्ट में पचास परसेंट से मार्क्स कम नहीं होने चाहिए। उसके बाद में है दोस्तों इंडियन गोरखा ऑल कैटेगरीज। तो इंडियन गोरखा जो होंगे वो इनकी एज लिमिट होगी as applicable in their categories. तो एज लिमिट इनकी जो कैटेगरीज में आर्मी ने निर्धारित कर रखी है वो इनकी एज लिमिट होगी। हाइट होगी दोस्तों यहाँ पर इनकी 157 सेंटीमीटर, वेट होगा 48 केजी और आपकी जो चेस्ट होगा वो होगा 77 सेंटीमीटर। उसके बाद में दोस्तों हम कुछ यहाँ पर फिजिकल स्टैंडर्ड के बारे में डिटेल जान लेते हैं। तो दोस्तों आप सभी जानते हैं कि आर्मी में जो फिजिकल होता है वो 60 नंबर का होता है दोस्तों। तो 60 नंबर के फिजिकल में आपके लिए रेस होती है, सौ नंबर का फिजिकल होता है जिसमें रेस यानी कि रनिंग के जो नंबर होते हैं वो 60 होते हैं और जो आपका पुलअप्स होती हैं उसके 40 नंबर होते हैं। तो दोस्तों अगर आप 1600 मीटर यानी कि 1.6 किलोमीटर की रनिंग आप अगर एक पाँच मिनट तीस सेकंड में पूरी करते हैं तो आपको 60 नंबर मिलते हैं और वही रेस अगर आप पाँच मिनट इकतीस सेकंड से पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड के बीच में अगर आप पूरी करते हैं तो आपको 48 नंबर दिए जाएंगे। उसके बाद में दोस्तों अगर आप पुलअप्स यानी कि हम जिनको चिनअप बोलते हैं, अगर आप चिनअप 10 लगाते हैं तो आपको 40 नंबर फुल मार्क्स मिलेंगे। 9 चिनअप लगाते हैं आप तो आपको 33 मार्क्स मिलेंगे। 8 चिनअप लगाते हैं तो आपको 27 मार्क्स मिलेंगे। 7 चिनअप में आपको 21 और 6 में 16, यानी कि दोस्तों अगर आप 6 चिनअप भी लगाते हैं तो आप इस भर्ती में पास हो जाएंगे। उसके बाद में 9 फीट डिच और जिग जैग बैलेंस में आपको ओनली नीड टू क्वालिफाई करना होता है, इसमें आपके लिए कोई भी मार्क्स नहीं दिए जाते हैं। उसके बाद में दोस्तों जो सोल्जर क्लर्क और सोल्जर स्टोर कीपर टेक्निकल की जो भर्ती होगी एसकेटी की, उसमें दोस्तों आपके लिए केवल ये जो फिजिकल फिटनेस टेस्ट है पीएफटी, इसमें आपको केवल क्वालिफाई करना होगा, उनके लिए इसके मार्क्स नहीं मिलेंगे। तो ये जो मार्क्स हैं 100 नंबर के जो फिजिकल है ये ओनली जीडी और ट्रेड्समैन के लिए होता है। तो दोस्तों ये थी हमारी भर्ती के बारे में कुछ डिटेल। इसमें मैंने जो मेन मेन पॉइंट्स थे वो मैं आपके लिए बता चुका हूँ। तो अगर आपको अभी भी इसमें कोई डाउट है, कुछ आपको पूछना है तो आप मुझसे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी जो भर्ती जिसके बारे में मैंने आपको बताया। ये 12 मई 2020 से 22 मई 2020 के बीच में होनी है और इसकी जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो सत्ताईस अप्रैल सॉरी तेरह मार्च से 26 अप्रैल 2020 के बीच में होने हैं। तो दोस्तों कैसी लगी ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं। और दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब करें और साथ ही यहाँ पर जो ये बेल आइकन आ रहा है इस तरह से बटन आएगा सब्सक्राइब के पास में, उसको ज़रूर दबाएं जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहेगी। क्योंकि दोस्तों आप देख रहे हैं मैं अपने चैनल पर करंट अफेयर्स, जनरल नॉलेज और जो आर्मी और गवर्नमेंट्स की जो भर्ती की डिटेल होती है वो डालता रहता हूं। तो आप अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो दोस्तों आपको क्या होगा कि जल्दी से जल्दी जो भी भर्ती निकलेगी उसकी डिटेल आपको मिलती रहेगी। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए दोस्तों फिनिश करते हैं आज की वीडियो। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।